अब इस लेक्चर के अंदर मैं आपको चैप्टर नंबर वन बताऊंगा pre-algebra का, जिसका नाम है understanding the basics of pre algebra. कौन कौन सी बेसिक्स हैं, चलें आगे देखते हैं। सबसे पहले numbers and operations in algebra. आपको भी पता है कि नेचुरल नंबर्स हमारे पास होते हैं और ये वो नंबर होते हैं which are naturally, uh, count with, ठीक है, जिससे हम काउंट करते हैं। कभी ज़ीरो तो नहीं ना काउंट किया हमने, हम एक से काउंट करते हैं। तो ये कुदरती अदाद का सेट होता है। The number starts from one and go indefinitely, यानी कि एक से ऊपर की तरफ जाते हैं, इन्हें हम बोलते हैं नेचुरल नंबर। फिर हमारे पास आते हैं होल नंबर। होल नंबर में जीरो भी आ जाता है, zero one two three four five six until infinity. फिर हमारे पास आ जाते हैं इंटीजर्स। इंटीजर्स वो होते हैं जो integers are whole numbers, whole numbers होते हैं, but these are positive numbers, negative numbers और zeros. This include number like negative integers, positive integers and zero. तो इंटीजर्स क्या होंगे? कोई भी नंबर जो प्रॉपर होल नंबर हो, यानी कि पार्शियल नंबर ना हो, उसको हम इंटीजर्स बोलते हैं। देन हमारे पास आते हैं rational numbers. Rational numbers are the numbers that can be expressed as the quotient of two integers, यानी कि एक बटा दो फ्रैक्शन के अंदर जो चीज़ आ जाए उसको हम बोलते हैं रैशनल नंबर। फिर हमारे पास आते हैं इररेशनल नंबर। ये पिछले लेक्चर में मैंने आपको बताया, अभी सिर्फ रिपीट कर रहा हूँ। इररेशनल नंबर क्या होते हैं? That can not be expressed as simple fraction, यानी कि इनकी फ्रैक्शन कोई ना हो। For example the square root of two, जिसको हम इस तरीके से लिखते हैं, इसको फ्रैक्शन में हम लिख ही नहीं सकते, जितना मर्जी हम कोशिश कर लें, इसको हम प्रॉपर फ्रैक्शन में, टोटली फ्रैक्शन के अंदर नहीं लिख सकते, इनको बोलते हैं इरेशनल नंबर्स। तो रैशनल होते हैं जो पॉइंट्स में आ सकें या फ्रैक्शन में लिखे जा सकें, सॉरी फ्रैक्शन में लिखे जा सकें, इरेशनल जो फ्रैक्शन में ना लिखे जा सकें। इनकी एग्जाम्पल भी मैंने हर एक की साथ साथ दी हुई है, अगर आप गौर करेंगे तो आपको एग्जाम्पल्स भी मिल जाएंगे यहाँ पे। देन हमारे पास रियल नंबर्स आते हैं। Real numbers include all the rationals and irrational numbers. The numbers line present real numbers. For example pi हमारे पास आ गया, which is approximately three point one four one five nine is a real number, ठीक है। तो real numbers include all the rational and irrational numbers and there are many other examples of real numbers. आप खुद से भी सर्च करेंगे तो आपको वो पता चल जाएगा, इसमें रैशनल एंड इरेशनल दोनों आ जाते हैं। फिर आते हैं हमारे पास अरिथमेटिक ऑपरेशंस। प्लस एडिशन होता है हमारे पास, जिसको हम कहते हैं प्लस करना, सब्ट्रैक्शन होती है हमारे पास नेगेटिव, मल्टीप्लीकेशन होता है यानी मल्टीप्लाई करना, एंड डिवीजन। ये हमारे पास चार बेसिक अरिथमेटिक ऑपरेशंस होते हैं। ये आपको भी पता है कि जमा करने का क्या मतलब है, सब्ट्रैक्ट करने का क्या मतलब है, मल्टीप्लाई करने का क्या मतलब है, एंड डिवाइड करने का क्या मतलब है। लेकिन एग्जाम्पल में मैंने बताया if you have three apples and get two mores, you have now three plus two five. I know कि ये प्लस करना आपको बहुत अच्छे तरीके से आता है, लेकिन ये समझना ज़रूरी है जब हम वेक्टर स्पेसेस की तरफ जाएंगे कि किस तरीके से एडिशन होती है। पहले आप क्या करते हैं, गिनते हैं वन से थ्री तक। आपके पास तीन सेब हैं, मैं कहता हूँ मेरे पास कितने सेब हैं, एक, दो, तीन, मेरे पास तीन सेब हो गए, ठीक है। तीन सेब हैं तो इसमें अगर दो मैं जमा करूंगा तो मैं चार और पाँच इस तरीके से करूंगा, तो मेरे पास टोटल पांच सेब हो गए। इन चीज़ों को याद रखिएगा, starting from initial point of the first quantity one two three, फिर उसके आगे हम मिलाते हैं फोर फाइव। ये चीज़ याद रखिएगा when we are going to learn matrix and vectors, ये तब आपको हेल्प करेगा। फिर आप डिफरेंस करते हैं सब्ट्रैक्शन में मल्टीप्लिकेशन एंड डिवीजन। सो इसको मैं नहीं छेड़ता, ये आपको पता है, abstraction, uh, subtraction, addition, multiplication and division. But there are orders of operations जो ज़्यादा मशहूर है, जिसको पेमडास बोलते हैं या पेमडास रूल बोला जाता है। मैं इसको प्रेमदास से आर ई निकाल, आर निकाल देता हूँ, पेमदास बोलता हूँ एंड बोडमास बोलता हूँ, यानी कि बदमाश और पेमदास। ये दो रूल्स हैं जो अप्लाई किए जाते हैं अक्सर औकात ऑर्डर ऑफ ऑपरेशन के अंदर, यानी कि जब आपके पास कोई इक्वेशन के अंदर plus minus multiplication and division आ जाए तो आप उसको कैसे रिजॉल्व करते हैं। The rule help us to remember the sequence of solving operation in a complex number. PEMDAS का क्या मतलब है? इसमें पी का मतलब है पैरेंथेसिस, फिर आपके पास ई आ जाता है एक्सपोनेंट, फिर आपके पास multiplication, division, addition and subtraction. यहाँ पे बी का मतलब आपके पास ब्रैकेट्स आता है, अ, ब्रैकेट्स आता है, ओ का मतलब ऑर्डर्स है। तो अगर आप बॉडमास और पेमदास को देखें तो ये दोनों तकरीबन तकरीबन आपको सेम लगेंगे। जो चेंज आ रही है अगर आप गौर करें एम और डी की है, ठीक है। तो यही आपका आज का क्वेश्चन है कि पेम, पेमडास या पेमडास वर्सेस बॉडमास ये कहाँ पे यूज़ होते हैं और पाइथन में पेमडास यूज़ होता है या बॉडमास यूज़ होता है, ठीक है। ये दो आपने चीज़ें देखनी है। अब होता क्या है जब हम इन क्वेश्चन को रिजॉल्व करते हैं, मैं यहाँ पे एग्जांपल आपको दिखा देता हूँ। For three plus two multiplied by two, multiplication multiply first and then add the other things, क्योंकि डिवीजन और मल्टीप्लिकेशन ये पहले आती हैं, फिर एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन आती है। So you have to follow this order of, uh, operation, ठीक है। यहां तक तो हो गया आपका चैप्टर नंबर वन कि बेसिक्स इन algebra के अंदर क्या होता है। लेकिन कुछ की टर्म्स हैं जो मैं बार बार रिपीट करूंगा आपको समझाने के लिए। पहली इनमें है वेरिएबल। वेरिएबल क्या होता है? ये एक सिंबल होता है usually which is a letter that stands for a number that can vary और change. For example x plus two में एक्स वेरिएबल है, ये हमारे पास एक एक्स प्लस टू में एक्स वेरिएबल है, तो अगर हम इसको एक एक्सप्रेशन माने तो यही एक्सप्रेशन की डेफिनेशन है, ठीक है। बट अगर वेरिएबल ये है तो इसको टू को क्या बोला जाता है? लेट्स सी, हमारे पास दो चीजें आती हैं यहाँ पे, एक होता है कांस्टेंट, एक होता है कोएफिशिएंट। कांस्टेंट क्या होता है? Constant is a fixed value that does not change. Example, in the expression x plus two, the number two is a constant.
X हमारे पास वेरिएबल है, 2 हमारे पास कांस्टेंट हो गया। अब देखते हैं जनाब आपके पास और भी एडवांस लेवल पे चलते हैं थोड़ा सा। कोफिशिएंट क्या होता है? A coefficient is the number used to multiply a variable. For example, in three x plus, uh, three x के अंदर जो 3 है वो कोफिशिएंट है। तो अगर हम इसको ऑर्डर ऑफ ऑपरेशन के अंदर लिखें तो ये गलत ना होगा कि जब हम किसी एक इक्वेशन को लिख रहे होते हैं उसमें एक्सप्रेशन क्या है, अ, हमारे पास जो वेरिएबल है वो क्या है, कांस्टेंट क्या है और कोफिशिएंट जो है वो किस तरीके से चल रहा है, ठीक है। सो हमारे पास जो और भी डेफिनेशंस हैं वो हैं एक्सप्रेशन की। एक्सप्रेशन क्या होगा? An expression is the combination of variables, numbers and operations, यानी कि two x plus three y minus five is an expression, ठीक है। फिर आती है हमारे पास इक्वेशन। इक्वेशन क्या होगी? That is a statement that two expressions are equal. जब भी आपके पास इक्वल का निशान आ जाए टू एक्सप्रेशन के दरमियान, उसको हम इक्वेशन बोलते हैं। फिर इनइक्वालिटी क्या होगी? An inequality is like an equation but instead of equality it shows a relationship of less than, greater than, less than equal to और greater than equal to. For example three x plus three is greater than five, यानी कि अगर अदर कंडीशनल ऑपरेटर्स या बुलियन ऑपरेटर्स का यूज हो जाए तो हम उसको इनइक्वालिटी बोलते हैं। अब इसको थोड़ा सा मैं और एक्सप्लेन कर देता हूं ताकि आपके माइंड में ये बात बैठ जाए कि इन सारी चीज़ों को हम कहाँ पे और कैसे यूज़ करते हैं, क्योंकि ज़ाहिर बात है सिर्फ सीखना हमारा मकसद नहीं है, एप्लीकेशन को देखना भी हमारा मेन मकसद है। अब अगर यहाँ पे गौर करें, मैं अपना वाइट बोर्ड आपके सामने ले आता हूँ, जस्ट गिव मी वन सेकेंड। ये मेरा वाइट बोर्ड आपके सामने आ चुका है। अब अगर यहाँ पे आप गौर करें, जस्ट अ मिनट, इसको मैं थोड़ा सा सेट कर लूँ। मीन वाइल आप ऑर्डर ऑफ ऑपरेशंस का ज़रा देख लें असाइनमेंट को कि ऑर्डर ऑफ एक्सप्रेशन जो है वो क्या चीज़ है। पेन टैबलेट, ओके जी, नाउ इट्स वर्किंग। मैं आपके सामने यहाँ पे दो चीज़ें आपको मैं लिख के दिखाता हूँ। पहले सबसे पहली चीज़, जब भी हमारे पास टू एक्स प्लस वन आ रहा है, ये क्या चीज़ है? एज ए होल इसको हम एक्सप्रेशन बोलते हैं, एक्सप्रेशन, मैथमेटिकल एक्सप्रेशन या अलजेब्रिक एक्सप्रेशन बोल सकते हैं, ठीक है। पहली कंसेप्ट ये है। एक्स जो है हमारे पास ये है वेरिएबल वेरिएबल क्यों है? क्योंकि ये तो हमारे पास जो साथ में आ रहे हैं ये तो नंबर्स हैं। फॉर एग्जांपल ये जो इस साइड पे आ रहा है इसको हम कांस्टेंट कहते हैं। कांस्टेंट एक ऐसा नंबर होता है जो चेंज नहीं होता, ठीक है। वेरिएबल क्यों है? क्योंकि x है, x कभी पाँच हो जाएगा, कभी छः, कभी सात, कभी आठ, depending on the situation. Variable का मतलब है जो चेंज होता रहे, इसमें चेंज आती रहती है, नो चेंज, ठीक है, ये आपको याद रहेगा। अब ये जो है ये हमारे पास क्या चीज आ जाती है, this is called coefficient, coefficient इसको बोल सकते हैं, कोएफिशिएंट, ठीक है। ये क्या करता है, ये बेसिकली टू यानी कि वेरिएबल के साथ जो एक्सप्रेशन होता है, जो मल्टीप्लाई हो रहा है असल में वेरिएबल के साथ, उसको हम बोलते हैं कोएफिशिएंट, ठीक है। और ये मल्टीप्लिकेशन होती है इसके साथ, अगर टू एक्स है तो ये मल्टीप्लाई हो रहा है। यहां तक आपको समझ आ गया। अब अगर मैं इसको और डिटेल में लिखना चाहूं, इसी एक इक्वेशन को मैं और डिटेल में लिखता हूं, टू एक्सप्रेशन को two x plus one is equal to five. अगर मैं ऐसे लिखूंगा, now this is called an equation. Equation क्यों बोल रहे हैं हम इसे? Because we are using this equality sign, this sign, ये वाला जो साइन है ये हम यूज कर रहे हैं, इसको बोलते हैं इक्वेशन, ठीक है। अगर हमारे पास इक्वालिटी साइन ना हो तो हमारे पास क्या होगा, हमारे पास इनइक्वालिटी का साइन होगा, यानी कि इक्वल का उल्ट क्या हो गया, अनइक्वल, ठीक है। तो मैं उसी को आपके सामने लाता हूं। वो क्या हो सकता है, या तो इक्वल होता है, फॉर एग्जाम्पल पांच जो है बराबर है पांच के, दिस इज फाइन, ये इक्वल है। छः जो है ये बड़ा है पांच से, ये हो गया हमारे पास ग्रेटर देन। पांच छोटा है छः से, ये हमारे पास लेस देन। अब अगर हम five x plus one is greater than and equal to two, ये हमारे पास इनइक्वालिटी आ गई, ठीक है, यानी कि इक्वल साइन के बजाय हम दूसरे साइंस यूज कर रहे हैं, तो ये हमारे पास होगी जनाब इनइक्वालिटी, सिंपल। तो यही मैंने टर्म्स आपको पढ़ाई हैं। अगर आप इन टर्म्स को गौर से देख लेते हैं तो आपको बेसिक mathematics और basic algebra जो है वो समझना आसान हो जाएगा। और ये कुछ की टर्म्स थी जो मैंने अभी आपको बताई, इनकी डेफिनेशन मैंने लिंक जो दिया हुआ है चैट के अंदर वहाँ से भी पता चल जाएगा, तो यहाँ पे भी आपको पता चल जाएगा, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया जी आपको? चलें, अब यहाँ तक क्लियर हो गया, आपको एक क्रेडिट यहाँ पे जाता है कि आप basic algebra की बेसिक सीख रहे हैं और आपको एक्सप्रेशन, कोएफिशिएंट और कुछ जो इंपॉर्टेंट algebra की टर्मिनोलॉजीज हैं वो समझ आ गई हैं, जिन्हें हम की टर्म्स बोलते हैं। अब अगले लेक्चर में चलते हैं।